तुमस्ते इंडिया दिल्ली फूडी में आपका स्वागत है आज हम आपको लेकर चलेंगे आपको आपके बच्पन की यादों में जहां आप बच्पन में भागे भागे स्कूल से निकलते ही सबसे पहले पहुंचते थे गोला चुष्की वाले के ठेले पर और बोलते थे भा या एक गोला चुष्की देना तो वही गोला चुष्की आज हम आपके लिए लेकर आएं घर में बनाएंगे से इसके लिए सबसे पहले देखिए हम इसके लिए शर्बत तयार करेंगे शर्बत बनाने के लिए एक कप मैंने यहां पर चीनी लिए है उसमें दो कप पानी डा और इसको हमें एक तार या दो तार केसे चासनी जैसा नहीं पकाना है बस इसको हलका साभ़ा दो करके और बस एक बॉइल आजाएगारक और हमारा शर्बत तयार है इसके और तोड़ाता हो निपनी जिस्सेड़ कि एक इसको मेल्ट कर लेंगे अच्छे से मूलेंगे इसे और यह बन जाएगा बस एक बॉ125 आ जाएगा nih है और चारब पर अबाद तंदा हो जाय तो हम इसको करेंगे क्योंकि हमें इसको देना है अलग इफ़र्ण डिफर्ण कलर्स और फ्लیवर्स अलग लग फ्लैवर्स के लिए आप इसमे यहाँ पर कभी थोड़ा यह उस कर सकते हो रसना टैंग औरणज फ्लिवर देने के लिए मंगो फ्लेवर उसमें डिफर्ण डिफरंट फ्लेवर आते हैं वो डाल सकते हैं انतया एक पैकिट की देख हैं यहां पर मैं अगर आपके पास लिक्विडी फॉम में कलर्स हो तो आप वह भी यूज़ कर सकते हो मैंने यहां पर यह पाउडर फूड कलर यूज़ किये हैं ग्रीन कलर कितना प्यारा लग रहा है देखिए थोड़ा से इसमें यह डाल दिया अब यालो कलर है यह डाल दिया इसमें अगर अगर आप देना चाहो तो यह रसना के टैंग वगरा और रसना के पैकिट जाते हैं वो लाकर आप इसमें डाल सकते हो और इसे और भी हैल्दी बनाने के लिए चाहो तो इसमें ग्लूकॉन C, ग्लूकॉन D वो भी डाल सकते हो एक एक चमस यह हमारा और भी हैल्दी भी हो ज और आप मसालों मों他 इस एक चुटकी गुनापिसा जीरा, एक चुटकी ब्लैक वूद दिया सब चार्ट करना、 ऐसमें फेह किष्ट में देलर निम्बू का रसनी चोड़ देंगे थोड़ा सा ये देखिए और ये हमारा काला खटा फ्लेवर तयार हो जाएगा सब से चाहर हैए इसको ब्लैक कलर लाने के लिए हम क्या करेंगे सारे जितने भी हमारे कलर जाए हम्दे में शेक षयinas शोबाद ये पूद्य किलर हुआ जो पिंग डालेंगे जालं कोकर में थे औरंज-डाइज्स कर लेंगे और ये लि Bis को तायो काला खत्ता बन होगा इसका कलर देखे एक तो वही आया से जो बजार जैसा ठेले पर भाहिया देता है हमें काला खट्टा वही कलर और फ्लेवर तो बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको आप इसे पना कर देखेगा आपको इसको बुखल बस्पन की याद आ जाएगी आपको कि जैसे बस्पन में हम गोला चुस्की खाते थे ठेले वाले भाईया से लेकर अब इस गोला बनाने के लिए हम बर्फ को आप दो तरीके से बना सकते हो इसकी बर्फ एक तो मशीन तो हमारे पास घर पर अवेलेवल होती नहीं है तो हम क्या करेंगे एक बड़ा सा टावल या मोटा सा कोई बना सकते हो इदेखिए यह डावल में मैंने कूटली थी बरफ और यह ग्राइंडर में बनाली मैंने यह हमारी बरफ बनाने के लिए है गोला बनाने के लिए बरफ रैडियो गई यह कि इस तरीके से अब आपको कोई भी लास स्टील का या का जो भी शेप पसंदो उसमें स्टिक डाल दीजेगा इस तरीके से यह आइस क्रीम स्टिक है डाल कर और यह देखे कितना बढ़िया हमारा इसको जितना ज्यादा टाइटली आप दबाओगे यह गोला उतना ही बढ़िया बनेगा अब बच्चों का जोन सा भी फ्लेवर या कलर पसंदो उसमें डिप करके आ इस तरीके से बना बना कर बच्चों को दीजिए गर्मियों में ठंडक का हैसास और इतना बश्पन की याद में ले जाने वाला यह रेसिपी है यह देखिए बढ़िया बनाया हमारा आप इसको बरफ को जितना ज्यादा दबा दबाके और जितनी बरफ आपकी बारी कुटी भी भी होगी उतना ही बढ़िया आपका बोला बनेगा यह मैंने इसको औरेंज डैट कलर में डिप कर दिया कितना बढ़िया हमारा गोला बनकर डैडियो आया है वहती टेस्टी भी लगता है फ्लेवर्स के लिए आप इसमें अपने मन पसंद कोई भी फ्लेवर डाल सकते हो एक ग्रीन कलर का गोला बस इसी तरह के से हम सारे कलर के अलगले डिफरेंट डिफरेंट कलर के तैयार कर लेंगे और सबसे लास्ट में यह देखिए काला खटा सबका फेवरिट काला खटा गोला हमारा कितना बढ़िया बनाया है आप इसे घर में गर्मियों में जरूर बना कर बच्चों को दीजेगा अगर आपको हमारी डिली फूडी जरूर सबस्क्राइब कीजेगा लाइक कीजेगा हमारी डैसिपी और शेयर कीजेगा बेल आइकन को भी जरूर दबाईएगा थैंक्स पर वाचिंग थैंक्स पर बढ़ Clint